हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel online ITI पर। दोस्तों, भारतीय रक्षा मंत्रालय के अधीन आने वाले Pune Cantonment Board यानी पुणे छावनी परिषद में एक वैकेंसी का नोटिफिकेशन जारी किया गया है और इस वैकेंसी में कक्षा सातवीं से लेकर आईटीआई, डिप्लोमा, बारहवीं और ग्रेजुएट स्टूडेंट्स के लिए कई सारे पद निकाले गए हैं। ये जो वैकेंसी निकाली गई है ये एक Permanent vacancy निकाली गई है और इस वैकेंसी के नोटिफिकेशन की सारी जानकारी आज की इस वीडियो में हम देखने वाले हैं और इसमें अप्लाई करने के प्रोसेस से लेकर इसमें सिलेक्शन की प्रक्रिया सारी चीजें हम आपको डिटेल में बताएंगे, तो वीडियो लास्ट तक आप जरूर देखें। अगर बात करें इस वैकेंसी में निकाले गए पदों की तो आप देख सकते हैं सबसे पहले कंप्यूटर प्रोग्रामर का इसमें पद निकाला गया है जिसकी एक पोस्ट यहां पर निकाली गई है। इसमें सेलेक्ट होने के पश्चात जो वेतन मिला जाए दिया जाएगा वो आप इस कॉलम में देख सकते हैं, जो कि इकतालीस हजार आठ सौ से लेकर एक लाख बत्तीस हजार तीन सौ के बीच में रहेगा। इसमें अप्लाई करने के लिए MCA, BCA, BSc IT, BTech जिन्होंने कंप्यूटर साइंस में किया हुआ है वो कैंडिडेट्स अप्लाई कर सकते हैं। अगली पोस्ट पर आते हैं, वर्कशॉप सुपरिटेंडेंट की पोस्ट है जिसके एक पद पर भर्ती है, अड़तीस हजार छह सौ से इसका वेतन शुरू होएगा। इसमें अप्लाई करने के लिए डिप्लोमा आपका होना चाहिए मैकेनिकल ट्रेड में, या फिर अगर आपने बीटेक की हुई है मैकेनिकल में तो भी आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। तीसरी पोस्ट है फायर ब्रिगेड सुपरिटेंडेंट की जिसके एक पद पर भर्ती है। यहां पर आप इसकी सैलरी देख सकते हैं अड़तीस हजार छह सौ से शुरू रहेगी। इसमें अप्लाई करने के लिए आप, आपके पास डिग्री के साथ साथ national fire safety certificate sub officer का यहां पर होना चाहिए। अगली पोस्ट पर आते हैं। अगली पोस्ट है असिस्टेंट मार्केटिंग सुपरिटेंडेंट की जिसकी एक पोस्ट पर भर्ती है, उन्नीस हजार नौ सौ इसका प्रारंभिक वेतन रहेगा जो कि तिरसठ हजार दो सौ तक जाएगा। इसमें अप्लाई करने के लिए आपके पास ग्रेजुएशन होना अनिवार्य है। इसके अलावा आपके पास कंप्यूटर टाइपिंग का सर्टिफिकेट भी होना चाहिए इंग्लिश और हिंदी में। अगली पोस्ट है डिसइंफेक्टर की पोस्ट है। ये जो पोस्ट है इसमें एक पद है और इसकी सैलरी पंद्रह हजार से चालू है और अधिकतम सैंतालीस हजार छह सौ तक आपका वेतन जाएगा। इसमें अप्लाई करने के लिए केवल आपको सेवंथ पास होना जरूरी है। इन पोस्टों को हमने अलग अलग कलर वाइज कैटेगराइज किया हुआ है जिससे कि आपको समझने में आसानी हो। अगली पोस्ट है ड्रेसर की पोस्ट जिसके एक पद पर भर्ती निकाली गई है, अट्ठारह हजार से लेकर छप्पन हजार नौ सौ इसका वेतन रहेगा। इसमें अप्लाई करने के लिए आपको दसवीं पास होना जरूरी है और साथ ही आपके पास मेडिकल ड्रेसिंग यानी सीएमडी का सर्टिफिकेट होना आवश्यक रहेगा। अगली पोस्ट है ड्राइवर की पोस्ट, इसमें उन्नीस हजार नौ सौ से लेकर तिरसठ हजार दो सौ रुपए वेतन है। पांच पोस्ट इसके लिए निकाली गई। इसमें अप्लाई करने के लिए आपको दसवीं पास होना जरूरी है, साथ ही आपके पास heavy motor vehicle driving licence होना चाहिए और एलएमवी का आपके पास ड्राइविंग लाइसेंस भी होना चाहिए। ठीक है, अगली पोस्ट है जूनियर क्लर्क की पोस्ट है जिसकी चौदह पोस्ट यहाँ पर निकाली गई है। अप्लाई करने के लिए आपको ग्रेजुएट होना जरूरी है, किसी भी आप ब्रांच से ग्रेजुएशन होनी चाहिए। इसमें आपके लिए कंप्यूटर टाइपिंग का सर्टिफिकेट भी मांगा गया है हिंदी और इंग्लिश में। इसमें उन्नीस हजार नौ सौ से लेकर तिरसठ हजार दो सौ आपके बीच में वेतन रहेगा। अगली जो पोस्ट है वो है हेल्थ सुपरवाइजर की, जिसके जिसका वेतन रहेगा पैंतीस हजार चार सौ लेकर एक लाख बारह हजार चार सौ। एक पोस्ट पर भर्ती निकाली गई है। इस पर अप्लाई करने के लिए आपके पास ग्रेजुएशन होनी चाहिए और साथ में आपके पास मल्टी डिसिप्लिनरी हेल्थ वर्कर का सर्टिफिकेट भी यहाँ पर मांगा गया है। अगली पोस्ट है लेब असिस्टेंट की पोस्ट जिसका वेतन इक्कीस हजार सात सौ लेकर उनहत्तर हजार सौ रुपए एक पोस्ट निकाली गई है। इसमें बारहवीं पास आपका साइंस सब्जेक्ट से होना जरूरी है। साथ ही आपके पास डीएमएलटी का डिप्लोमा भी मांगा गया है। अगली पोस्ट है लेब अटेंडेंट हॉस्पिटल की, जिसमें उन्नीस हजार नौ सौ से लेकर तिरसठ हजार दो सौ वेतन रहेगा। एक पोस्ट निकाली गई है, केवल दसवीं पास कैंडिडेट इस पोस्ट पर अप्लाई कर सकते हैं। नेक्स्ट पोस्ट है लेजर क्लर्क की, जिसकी एक पोस्ट पर भर्ती निकाली गई है। इसमें अप्लाई करने के लिए आपके पास ग्रेजुएशन होनी चाहिए और आपको टाइपिंग आनी चाहिए, ठीक है। तेरहवें नंबर पर पोस्ट है नर्सिंग ऑर्डिनरी की, इसमें एक पोस्ट पर भर्ती निकाली गई है। इसमें केवल ए दसवीं पास आपको होना जरूरी है अप्लाई करने के लिए। अगली पोस्ट है पीएन की, इसमें भी केवल दसवीं पास कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। अगली पोस्ट स्टोर कूली की, जिसमें केवल सातवीं पास कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। वॉचमैन की जो पोस्ट है इसमें भी केवल दसवीं पास कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। अगली जो पोस्ट है वो असिस्टेंट मेडिकल ऑफिसर की, इसमें एमबीबीएस कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। अट्ठारहवें नंबर पर जो पोस्ट है वो आया की पोस्ट है, जिसमें अप्लाई करने के लिए आपको केवल सातवीं पास होना जरूरी है। दो पोस्टों पर यहाँ पर भर्ती निकाली गई है। हाई स्कूल टीचर की पोस्ट है, जिसमें अप्लाई करने, जिसकी छह पोस्ट है और अप्लाई करने के लिए आपको मैथ्स और साइंस से आपका ग्रेजुएशन होना चाहिए और साथ में आपकी बीएड होना चाहिए। इंग्लिश से ग्रेजुएट कैंडिडेट और बीएड वाले कैंडिडेट इसमें अप्लाई कर सकते हैं। अड़तीस हजार छह सौ से लेकर बारह एक लाख बाईस हजार आठ सौ रुपए तक इसमें वेतन आपको मिलने वाला है। बीसवीं जो पोस्ट है वो है फीटर की पोस्ट है, इसमें उन्नीस हजार नौ सौ से लेकर तिरसठ हजार दो सौ के बीच में वेतन रहेगा। एक पोस्ट पर यहाँ भर्ती निकाली गई है, इसमें अप्लाई करने के लिए आपको दसवीं पास के साथ साथ आईटीआई फीटर ट्रेड में एनसीवीटी से होना आवश्यक मांगा गया है। इक्कीसवें नंबर पर पोस्ट है हेल्थ इंस्पेक्टर की, इसमें चार पोस्टें निकाली गई, इसमें अप्लाई करने के लिए आपकी ग्रेजुएशन अनिवार्य है साइंस सब्जेक्ट में और आपको अगर केमिस्ट्री के अलावा एनिमल हस्बेंड्री में आपने डिप्लोमा किया हुआ है एक वर्ष का तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। साथ ही सैनिटरी इंस्पेक्टर में भी अगर आपने डिप्लोमा किया हुआ है तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। अगली जो पोस्ट है उसकी बात करते हैं। अगली पोस्ट है जूनियर इंजीनियर इलेक्ट्रिकल की, इसमें अप्लाई करने के लिए आपको तीन वर्षीय डिप्लोमा होना मांगा गया है। साथ में अगर आपने बीई बीटेक किया हुआ है तो भी आप अप्लाई कर सकते हैं इलेक्ट्रिकल ट्रेड में। एक पोस्ट यहाँ पर इसके लिए निकाली गई है। जूनियर इंजीनियर सिविल की तीन पोस्टें निकाली गई है, इसमें अप्लाई करने के लिए आपका डिप्लोमा सिविल में और बीटेक अगर सिविल में की हुई है तो आप अप्लाई कर सकते हैं। लैब टेक्नीशियन की एक पोस्ट निकाली गई है, जिसमें आपको बीएससी अगर आपने केमिस्ट्री और बायो में की हुई है तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। साथ ही अगर बायोटेक्नोलॉजी में भी आपने की हुई है तो भी अप्लाई कर सकते हैं। इसके अलावा आपके पास डीएमएलटी का डिप्लोमा भी यहाँ पर मांगा गया है। अगली जो पोस्ट है वो है माली की पोस्ट है, इसकी चार पोस्टों पर भर्ती निकाली गई। इसमें अप्लाई करने के लिए आपको दसवीं पास होने के अलावा गार्डनर का कोर्स आपने किया हुआ होना आवश्यक है। अगली जो पोस्ट है उसकी बात करते हैं। अगली पोस्ट है मजदूर की पोस्ट है, इसके आठ पदों पर भर्ती निकाली गई। इसमें केवल सातवीं पास कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। सफाई कर्मी की जो पोस्ट है इसकी 69 पद निकाले गए हैं, जिसमें केवल सातवीं पास कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। स्टाफ नर्स की पोस्ट पर अप्लाई करने के लिए आपको बीएससी नर्सिंग यहाँ पर मांगा गया है। साथ ही अगर आपने मिडवाइफरी जीएनएम की नर्सिंग की हुई है तो भी आप अप्लाई कर सकते हैं। अगली पोस्ट है ऑटो मैकेनिक जिसकी एक पोस्ट है, इस पर अप्लाई करने के लिए दसवीं पास होने के अलावा आपने आईटीआई अगर मोटर मैकेनिक ट्रेड में की हुई है एनसीवीटी से एफिलिएटेड तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। तीसवें नंबर पर पोस्ट है डीएड टीचर की, जिसके आठ पद निकाले गए, इसमें अप्लाई करने के लिए आपको ग्रेजुएशन के बाद अगर आपने डीएड की हुई है रिलेवेंट सब्जेक्ट पे तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं और आपका टेट और सीटीईटी क्लियर होना चाहिए। इकतीस नंबर पे जो पोस्ट है वो फायर ब्रिगेड की पोस्ट है, जिसमें तीन पोस्टें निकाली गई है। इसमें अप्लाई करने के लिए आपको दसवीं पास होने के अलावा फायर फाइटिंग का कोर्स होना आवश्यक मांगा गया है, जो कि फायर ब्रिगेड से संबंधित होना चाहिए। अगली जो पोस्ट है वो है हिंदी टाइपिस्ट की पोस्ट है। इसमें अप्लाई करने के लिए आपको मैं बता देता हूं आपके पास ग्रेजुएशन होनी चाहिए और ग्रेजुएशन के अलावा आपके पास टाइपिंग का सर्टिफिकेट हिंदी और इंग्लिश सब्जेक्ट में होना चाहिए। इसकी एक पोस्ट यहाँ पर निकाली गई है। तैंतीसवें नंबर पर मेसन की पोस्ट है, इसमें अप्लाई करने के लिए दसवीं पास के अलावा आपके पास मेसन में आईटीआई होनी चाहिए, जिसकी एक पद पर भर्ती निकाली गई है। लास्ट पोस्ट है पंप अटेंडेंट की, जिसकी एक पद पर निकाला गया है, जिसमें अप्लाई करने के लिए दसवीं पास होने के अलावा आपके पास आईटीआई पंप मैकेनिक में होना आवश्यक है। ये तो बात हुई स्टूडेंट आपकी पोस्टों की और उसमें एलिजिबिलिटी की। आगे बात करते हैं इस वैकेंसी में अप्लाई करने के लिए आप दो प्रकार से अप्लाई कर सकते हैं, ऑनलाइन और ऑफलाइन। ऑफलाइन फॉर्म अप्लाई करने की सुविधा केवल जो सातवीं पास वाली जो पोस्ट है, जिसमें डिसइंफेक्टर, मजदूर, सफाई कर्मचारी, स्टोर कुली और आया वाले कैंडिडेट्स को ही दी गई है। ये कैंडिडेट ऑफलाइन के साथ साथ ऑनलाइन भी अप्लाई कर सकते हैं। ऑफलाइन फॉर्म आप यहाँ ऑफिशियल वेबसाइट से डाउनलोड कर सकते हैं, जो कि आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप से भी डाउनलोड कर पाएंगे। साथ ही इस वैकेंसी का नोटिफिकेशन भी आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप से डाउनलोड कर सकते हैं, जिसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा। साथ ही ऑफिशियल वेबसाइट का लिंक भी मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। ये जो ऑफलाइन फॉर्म है, इसके साथ आपको छह सौ रुपए का डिमांड ड्राफ्ट, अगर आप ओबीसी और जनरल कैंडिडेट है तो आपको छह सौ रुपए का डिमांड ड्राफ्ट ऑफलाइन फॉर्म के साथ भेजना पड़ेगा, और अदर एसटी एससी ओबीसी के कैंडिडेट्स हैं उनको चार सौ रुपए का डिमांड ड्राफ्ट इस फॉर्म के साथ भेजना पड़ेगा। एड्रेस भी यहाँ पर दिया हुआ है जिस पर आपको फॉर्म भेजना है। इस वैकेंसी के लिए अप्लाई करने की लास्ट डेट चार अप्रैल दो हजार तेईस से, इससे पहले ही आपको ऑफलाइन या ऑनलाइन अप्लाई करना पड़ेगा। ठीक है, आगे बात करते हैं इस वैकेंसी में जो एज रिलैक्सेशन मिलने वाला है, एससी एसटी के कैंडिडेट अधिकतम 35 वर्ष तक की आयु तक इसमें अप्लाई कर सकते हैं। ओबीसी के कैंडिडेट की मैक्सिमम एज 33 इयर्स रखी गई है, वहीं ईडब्ल्यूएस जनरल की मैक्सिमम एज 30 वर्ष है। मिनिमम 21 इयर्स सभी कैंडिडेट के लिए यहाँ पर एज रखी गई है, उसके बाद ही आप इस वैकेंसी के लिए अप्लाई कर सकते हैं। एप्लीकेशन फीस जो ऑनलाइन फॉर्म की है वो भी सेम है, अनरिजर्व और ओबीसी के कैंडिडेट के लिए छह सौ रुपए है, एससी एसटी ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट के लिए चार सौ रुपए यहाँ पर एप्लीकेशन फीस इस फॉर्म की रखी गई है। आगे मैं आपको बता दूं, इस वैकेंसी के लिए जो आपको फॉर्म के साथ चीजें अपलोड करनी है उसकी भी लिस्ट यहाँ पर दी हुई है, जिसे आप छठे पॉइंट पर देख सकते हैं और अच्छे से पढ़ सकते हैं। इस वैकेंसी में जो आपका एग्जाम होना है उसका एडमिट कार्ड आपको स्पीड पोस्ट है या फिर आप ऑनलाइन डाउनलोड कर पाएंगे। उसी एडमिट कार्ड पे आपको इस एग्जाम का डेट, टाइम, वेन्यू और बाकी डिटेल्स यहाँ पर मिल जाएगी। आगे बढ़ते हैं, इस वैकेंसी का जो सिलेक्शन प्रोसीजर है वो भी आप नीचे की ओर पढ़ सकते हैं। नवे नंबर पे जो पोस्ट वाइज जो सिलेक्शन का प्रोसीजर है वो यहाँ पर दिया हुआ है। मैं आपको बता देता हूँ, जो सारी पोस्टें हैं इनमें आपका एक एग्जाम होगा, जो रिटन एग्जाम होगा ये ओएमआर बेस्ड होगा, और ओएमआर बेस्ड एग्जाम के बाद आप लोगों का स्किल टेस्ट भी यहाँ पर लिया जाएगा। ठीक है, स्किल टेस्ट में आपकी जो जो पोस्ट है उससे संबंधित आपका स्किल टेस्ट यहाँ पर होने वाला है। एग्जाम आपका किस तरीके से होना है, क्या सिलेबस रहने वाला है, ये आप नीचे की ओर देख सकते हैं। मैं आपको लेकर चलता हूं। जैसे कि मैं आपको बता दूं, ये जो एग्जाम है ओएमआर बेस्ड आपका होना है। ये ओएमआर बेस्ड एग्जाम में आपकी नेगेटिव मार्किंग रखी गई है जो कि वन थर्ड यहाँ पर रहेगी। 120 क्वेश्चंस में आपके जो क्वेश्चन होंगे इसमें 120 मार्क्स के आपके क्वेश्चन होंगे और प्रत्येक पोस्ट वाइज जो सिलेबस है आपका वो यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा ग्यारहवें नंबर के पॉइंट में। ठीक है, ये जो दो घंटे का एग्जाम होगा ये एग्जाम आपका ऑफलाइन मोड पर होगा, ओएमआर पर होगा। ठीक है, तो ये तो बात हुई एग्जाम की और इसमें सिलेक्शन की प्रोसीजर की। अब बात करते हैं इस वैकेंसी में अप्लाई करने के प्रोसेस की। तो अप्लाई करने के प्रोसेस के बारे में आपको बता देता हूँ। इस वैकेंसी में आपको ऑनलाइन अप्लाई करना पड़ेगा। जो मैंने पोस्टें बताई थी सातवें पास वाली पोस्ट है, उन्हीं में आपको केवल ऑफलाइन अप्लाई करना है, बाकी जो पोस्ट है उसमें आपको ऑनलाइन अप्लाई करना पड़ेगा। ऑनलाइन अप्लाई करने के लिए आपको जो ऑफिशियल वेबसाइट है उस पर क्लिक करना पड़ेगा। ये ऑफिशियल वेबसाइट का लिंक मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी डाल दूंगा। इसके बाद जो, जो पेज ओपन होगा इस तरीके से आपका पेज ओपन हो जाएगा। इस पर आप देख सकते हैं जो पोस्टें हैं अलग अलग क्वालिफिकेशन वाइज वो अलग अलग कैटेगराइज की हुई है, ये आप देख सकते हैं। इसके अलावा आपको ऊपर की ओर अप्लाई का एक ऑप्शन दिखेगा, इस पर आपको क्लिक कर देना है। अप्लाई वाले ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद आपको आपका ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर डालकर आपका वेरीफाई ये ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर कर लेना है। इसके बाद आपको जो साइन इन करना होगा और आपका फॉर्म आप भरकर इस वैकेंसी के लिए अप्लाई कर सकते हैं। आप लोग अगर कहेंगे तो इसके फॉर्म भरने की पूरे प्रोसेस पर हम वीडियो बना देंगे, जिससे कि आप अपना फॉर्म भर सकते हैं। तो स्टूडेंट, उम्मीद है कि इस वीडियो की जो सारी जानकारी आपको अच्छे से समझ में आ गई होगी, वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। और आईटीआई से जुड़ी इसी तरह की इंफॉर्मेटिव वीडियो जॉब अपडेट्स को सबसे पहले पाने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को आप सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा दें। साथ ही हमें इंस्टाग्राम और टेलीग्राम चैनल पर भी ज्वाइन करना ना भूलें। मिलते हैं अगली वीडियो में, टेक केयर।